Dear students, welcome to Gate Smashers. आज की इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं Demultiplexer और Demultiplexer से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को Subscribe करें अगर अब तक आपने नहीं किया, और अगर कर भी दिए तो और डिवाइसेस से भी Subscribe करवा सकते हो, शेयर कर सकते हो, सब्सक्राइबर्स बहुत जरूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Multiplexer जो है वो ऑलरेडी मैं कंप्लीट करवा चुका हूं, सारे पॉइंट जो है वो Multiplexer के बारे में बता चुका हूं। तो Demultiplexer जो है ना वो तो आपको नाम से ही पता लग रहा होगा कि उसका उल्टा है, ठीक है। और वाकई में क्या है, बिल्कुल उसका उल्टा ही है, मतलब एक सौ अस्सी डिग्री आप घुमा दो, मतलब जो डायग्राम था उसको आप एक सौ अस्सी डिग्री घुमा दो तो क्या बन गया, Demultiplexer बन गया। तो एक तरह से जो Multiplexer था वो क्या था, two raise to power n into one, मतलब इनपुट थी two raise to power n, output थी वन। यहां पे उल्टा हो गया, मतलब वन मेरी इनपुट है और two raise to power n क्या है, मेरी आउटपुट है। तो यहां पे आपके पास इनपुट जो है वो एक ही है, ठीक है, that is I, और आउटपुट यहां पे कितनी हो गई, चार हो गई। तो आउटपुट जो है वो मैंने चार यहां पे इस तरीके से बना दी। तो ये मेरा क्या बन गया, one into four demultiplexer. तो यहां पे one into two raise to power n यहां पे हम इस तरीके से डिनोट करते हैं, और n का मतलब क्या है, सेलेक्ट लाइन। सेम भाई सेलेक्ट लाइन वाला फंडा यहां पे भी है। तो यहां पे मेरे पास जो है एक तरह से ये बन गया आपका one into two raise to power two demultiplexer. तो यानी नंबर ऑफ सेलेक्ट लाइंस कितनी होंगी, दो। तो हम उसको नाम वैसे ही दे देते हैं एस वन और एस नोट, ठीक है। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो Demultiplexer का इस तरीके से बनाते हैं, ब्लॉक डायग्राम। नेक्स्ट आपसे पूछ सकते हैं कि इसकी एप्लीकेशन क्या है, मतलब इनपुट तो एक ही है, ये चार आउटपुट कैसे जनरेट हो रही है, मतलब इनपुट मैं एक दे रहा हूं तो ये चार आउटपुट कहां से जनरेट हो रही है। तो इसका बेसिक सा कॉन्सेप्ट क्या है आपको वो भी क्लियर होगा। जैसे अगर मैं एस वन और एस नॉट की बात करूं तो वही चार मेरे कॉम्बिनेशन बनते हैं, zero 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 one, one zero one one. तो देखो यहां पे इनपुट का तो कोई रोल ही नहीं है, मतलब इनपुट जो है वो आपका क्यों यहां पे पार्टिसिपेट कर रही है, मतलब इसको ना एक्चुअल में क्या कह सकते हो कि आप जो भी मेरी इनपुट में वैल्यू आ रही है वो मेरे को एक तरह से प्रोपेगेट करनी है, वो मेरे को प्रोपेगेट करनी है। मतलब या तो वो मैं प्रोपेगेट करके इसको दूंगा, या मैं प्रोपेगेट इसको दूंगा, या मैं प्रोपेगेट करके इसको दूंगा, या मैं प्रोपेगेट करके इसको दूंगा, चारों में से किसी एक आउटपुट। तो कहने का मतलब क्या है कि आपके पास जो चार आउटपुट जो इस तरीके से बन रही है ना, आउटपुट थ्री और आउटपुट फोर, तो जब वैल्यू जीरो जीरो होगी, जब एस वन और एस नॉट की वैल्यू जीरो जीरो होगी तो आप आई जो है वो आउटपुट वन में यहां पे प्रोपेगेट कर दोगे, पास कर दोगे, बाकियों की वैल्यू जो है वो क्या रहेगी, जीरो रहेगी, ठीक है। जब जीरो वन हो गया तो आप एक तरह से आई की वैल्यू जो है वो आउटपुट टू में पास कर दोगे तो यहाँ पे उसकी वैल्यू जो है वो शो होएगी और बाकियों में जीरो जीरो। ऐसी वन जीरो के केस में आप आई जो है वो आउटपुट थ्री में रिप्रेजेंट कर दोगे, मतलब इसको दे दोगे जो भी होगी वैल्यू, और बाकियों का कोई रोल नहीं है। और ऐसी जब आप वैल्यू वन वन दे रहे हो तो अब आपकी आउटपुट मतलब इस वाली लाइन पे इनपुट आ जाएगी और इसके आगे जिसको भी देनी हुई उस तरीके से दे सकते हैं। ये एक तरह से इनेबल्ड रहेगा, बाकी जो है वो जीरो जीरो रहेंगे। तो ये सिंपल सी कहानी है आपके one into four demultiplexer की। मतलब इसका यूज कहां पे हो रहा है? इसका यूज हो रहा है एक्चुअल में स्विचेस में, स्विचिंग में यहाँ पे यूज करते हैं। और आपने मल्टीप्लेक्सिंग डीमल्टीप्लेक्सिंग भी सुना होगा नेटवर्क्स में। मल्टीप्लेक्सिंग क्या होती है? मल्टीप्लेक्सिंग जो है वो सेंडर साइड पे यूज करते हैं, जो ट्रांसमिट कर रहा है तो उसके पास लेट से मल्टीपल सिग्नल्स है। अब मल्टीपल सिग्नल जो है मीडियम एक ही है, तो एक ही मीडियम में मल्टीपल सिग्नल्स को मल्टीप्लेक्स करके भेज दिया जाता है। मतलब एक, चाहे वो फ्रीक्वेंसी के हिसाब से हो, चाहे वो amplitude, whatever the various technique, तो उसके हिसाब से उसको मल्टीप्लेक्सिंग करके भेज दिया जाता है। जब वो रिसीवर एंड पे पहुंचता है, रिसीवर एंड पे एक ही इनपुट आ रही है, मतलब रिसीवर एंड पे सारे सिग्नल इकट्ठे आ गए। अब ये सिग्नल मेरे को कहां कहां पे देने हैं वो हम इस तरीके से सिलेक्ट करते हैं। तो ये एक तरह से आपको मैं थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं। जैसे देखो मेरे पास यहाँ पे लेट से आपको थोड़ा सा आइडिया भी यहाँ पे दे देता हूं। लेट से मेरे पास यहाँ पे दो इनपुट्स हैं, I one और आई टू, ठीक है। ये मेरा जो है वो यहाँ पे सिलेक्ट लाइन होगी ए, ये मेरा क्या है टू इंटू वन Multiplexer, ठीक है। और यहाँ पे मेरी दो आउटपुट्स होगी, output one and output two, और यहाँ पे मेरी सिलेक्ट लाइन क्या होगी, लेट से बी। अब देखो ये मेरा एक तरह से सेंडर साइड है और ये मेरा क्या है एक तरह से रिसीवर साइड है। अब देखो सेंडर साइड पे मेरी दो इनपुट्स हैं, I one और आई नॉट. तो यहाँ पे लेट से अगर मैं इसकी वैल्यूज देखूं, ए और बी की वैल्यूज देखूं तो कैसे होगी, zero zero, zero one, one zero और वन वन। तो देखो जब मैं ए की वैल्यू जीरो दे रहा हूं, जब मैं ए की वैल्यू जीरो दे रहा हूं तो आपको पता I one यहाँ पे सिलेक्ट होगी। I one मतलब एक तरह से प्रोपिगेट हो जाएगी। I one यहाँ पे पहुंच गई, ये आपका क्या है one into two demultiplexer है। I one यहां पे आ गई। अब I one आ गई तो बी में वैल्यू क्या थी, बी में भी वैल्यू क्या है स्टार्टिंग में जीरो, जीरो मतलब कि आप I one जो है वो यहां पे दे दो, मतलब आउटपुट वन जो है वो आपकी, मतलब यहां पे इनपुट वन और वहां पे आउटपुट वन आपकी एक तरह से सिलेक्ट हो जाएगी, मतलब ये प्रोपिगेट होके यहां पे पहुंच जाएगी। जब वैल्यू जीरो वन दे रहा हूं, मतलब यहां पे मैंने वैल्यू जीरो दी तो I one मेरी सिलेक्ट होगी, यहां पे मेरी I one जो है वो सिलेक्ट होगी। लेकिन यहां पे वैल्यू क्या थी बी के केस में वन, बी के केस में वन का मतलब है कि आपकी इनपुट जो है वो इसके पास चली जाएगी, जो भी इनपुट आ रही है यहाँ पे वो इसके पास चली गई, मतलब अब वो आउटपुट टू के पास। ऐसे जब वन जीरो दे रहा हूं तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि मेरी जो इनपुट थी यहाँ पे इनपुट मेरी जो है वो आई टू आ जाएगी और ये किसको दे देंगे, आउटपुट वन में दे देंगे। और ऐसी जब मेरी इनपुट I to है, जब मेरी बी की वैल्यू भी वन होगी तो वो हम आउटपुट टू को दे देंगे। तो ये छोटे छोटे पॉइंट जो है वो इस तरीके से इसमें यूज किए जाते हैं। तो ऐसे ही होता है ना नेटवर्क्स में, हम इसी तरीके से करते हैं कि डिवाइस मेरा एक ही है, स्विच एक ही है, ठीक है, और मल्टीपल मैसेजेस, मल्टीपल जो है मेरे पास डिवाइसेस कनेक्टेड है, होस्ट कनेक्टेड है, वो सारे जब मैसेज भेजते हैं तो जब वो स्विच है वो डिसाइड करता है कि मेरे को किसको देना है, एक को देना है, दो को देना है, किस पर्टिकुलर बंदे को देना है, तो उसको वो सिलेक्ट कर लेता है। तो रिसीवर एंड पे आप कह सकते हो Demultiplexer, सेंडर साइज पे आप कह सकते हो Multiplexer को यूज करते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक सी इंफॉर्मेशन है Demultiplexer की। Thank you.